सो जब भी कोई स्टार्टिंग में Facebook page क्रिएट करता है तो उसके दिमाग में स्टार्टिंग में कुछ आइडियाज़ होते हैं, यानी पंद्रह, बीस, पचास ऐसे कुछ आइडियाज़ होते हैं जिनके ऊपर वो कंटेंट बना सकता है या जिनके ऊपर videos बना सकता है। लेकिन तीस, बीस, पचास, सौ ऐसी videos upload करने के बाद क्या होता है कि कंटेंट खत्म होने लगता है और फिर दिमाग में कोई आइडिया ही नहीं आता कि किस चीज़ के ऊपर videos बनाए अगला। और ऐसे कमेंट्स बहुत सारे आए थे गाइस मेरे पास कि लोगों ने बताया कि मैंने स्टार्ट तो किया वीडियो बनाना, लेकिन मेरे पास अब कॉन्टेंट समझ नहीं आ रहा कि मैं किस चीज़ के ऊपर videos बनाऊँ, क्योंकि मैंने काफ़ी अपनी videos में बताया कि आप अगर एक निश पे काम करते हो तो आप बहुत जल्दी ग्रोथ करोगे। तो इस चीज़ को लेकर बहुत ज़्यादा लोगों को दिक्कत आ रही है गाइस कि एक ही निश पे बार बार कॉन्टेंट आप कहाँ से लाए, किस चीज़ पे upload करें videos. तो कुछ ऐसे niches बताओ जिस पे कॉन्टेंट कभी खत्म ही ना हो और उस पर व्यूज़ भी अनलिमिटेड आए। आज मैं कुछ ऐसे niches बताने वाला हूँ जिस पे अनलिमिटेड कंटेंट है विद अनलिमिटेड व्यूज़, यानी जिस पे आपको कभी कंटेंट की कमी नहीं होगी और उस पर व्यूज़ भी बहुत ज़्यादा आएंगे। तो बात करेंगे सबसे अपने पहले निश की गाइस, जो कि है हमारा स्पोर्ट्स का। यानी स्पोर्ट्स, किसी भी एक स्पोर्ट्स लाइन को पकड़ लो आप, क्रिकेट, हॉकी हो गया या वॉलीबॉल हो गया या बास्केटबॉल हो गया, कोई भी स्पोर्ट्स में आपका जिसमें इंटरेस्ट हो उसके ऊपर आप videos बनाना शुरू करो। जैसे कि अभी आईपीएल आ रहा है गाइस, आप देखो गाइस बहुत सारे ऐसे यूट्यूब और Facebook पे ऐसे बहुत सारे आप कंटेंट मिल जाएंगे जिसमें लोग मैचेस के बारे में बताते हैं कि रोज कौन कौन सी टीम में मैच हो रहे हैं, कौन सी टीम के जीतने के चांसेस ज़्यादा है, कौन सी टीम के जीतने के चांसेस कम है, कौन सा प्लेयर अच्छा परफॉर्म करने वाला है, कौन सा प्लेयर खराब परफॉर्म करने वाला है, इन सब की डिटेल्स आप दे सकते हैं। तो इन सब के बारे में अगर आपको नॉलेज है अच्छी खासी तो स्पोर्ट्स के ऊपर भी एक चैनल या पेज क्रिएट कर सकते हैं। दूसरा है हमारा न्यूज़ कैटेगरी। अब न्यूज़ में भी गाइस डेली के रोज़ न्यू अपडेट्स होते हैं, बस इसमें आपको अपडेट रहना पड़ेगा, थोड़ी मेहनत करनी पड़ेगी। गाइस न्यूज़ में कंटेंट की कमी नहीं होती, क्योंकि जब तक लोग रहेंगे, जब तक दुनिया रहेगी, तब तक न्यूज़ बनते रहेंगे। तो न्यूज़ में भी कभी कंटेंट की कमी नहीं होती, तो आप न्यूज़ के ऊपर भी एक अच्छा खासा पेज क्रिएट कर सकते हैं। बस एक चीज़ आपको ध्यान रखना है कि गलत न्यूज़ नहीं फैलानी है, क्योंकि गाइस गलत न्यूज़ से काफ़ी सारे लोगों को नुकसान हो सकता है। फेक न्यूज़ मत फैलाना, बस इतना ही ध्यान रखना है आपको न्यूज़ के कंटेंट में। अब इसके बाद का जो निश है गाइस वो है ट्रैवलिंग का। ट्रैवलिंग के ऊपर भी आप बहुत सारे videos बना सकते हैं। जैसे कि मैंने ऑलरेडी बताया था, ट्रैवलिंग के ऊपर बहुत सारे ब्लॉग्स बनते हैं कि जहाँ जहाँ आप घूमने जाते हैं उसके बारे में बता सकते हैं, या अंडर बजट यानी कम पैसे में कहाँ घूमा जा सकता है, या इंडिया में घूमने के लिए कौन कौन सी सबसे बढ़िया जगह है, या इंडिया के बाहर कौन सी सबसे बढ़िया जगह है, या कौन कौन सी जगह पे आपको बिना वीज़ा के एंट्री मिल जाती है, वहाँ पे घूमने के लिए अच्छी जगह है। तो इन सब चीज़ों के बारे में बता सकते हैं। और ट्रैवलिंग के ऊपर व्यूज़ बहुत ज़्यादा आते हैं। ट्रैवलिंग के ऊपर कंटेंट कभी खत्म नहीं होगा, इसलिए नहीं होगा क्योंकि दुनिया इतनी बड़ी है गाइस कि आप अगर आप पूरी लाइफ भी घूमना चाहो तब भी पूरी दुनिया को नहीं घूम पाओगे। तो ट्रैवलिंग के ऊपर भी आप अच्छा खासा कंटेंट क्रिएट कर सकते हो। इसके बाद जो नीचे हमारा गाइस वो है हमारा मोबाइल रिव्यू और गैजेट रिव्यूज़ का। मार्केट में गाइस बहुत सारे ऐसे प्रोडक्ट है जो लॉन्च होते रहते हैं, तो उनके ऊपर आप रिव्यूज़ कर सकते हैं, उनके बारे में आप videos बना सकते हैं। जैसे कि मोबाइल अनबॉक्सिंग बहुत सारे लोग करते हैं, फिर लैपटॉप के बारे में बताते हैं, डीएसएलआर कैमरा होता है उसके बारे में बताते हैं। तो इन सब के ऊपर गाइस आप रिव्यूज़ करके अच्छा खासा एक पेज क्रिएट कर सकते हैं। और मोबाइल अनबॉक्सिंग या गैजेट अनबॉक्सिंग पे व्यूज़ भी बहुत ज़्यादा आते हैं। और सेकंड चीज़, इस पर स्पॉन्सरशिप भी कंपनी की तरफ से बहुत ज़्यादा आती है। थर्ड की इसमें अर्निंग जो होता है Facebook से वो बहुत ज़्यादा होता है, क्योंकि इस पर महंगे एड्स चलाए जाते हैं। अब बात करते हैं हमारे लास्ट निश की गाइस, जो कि हमारा एजुकेशन का। एजुकेशन के बारे में मैंने पहले ही बताया और अभी बता रहा हूँ गाइस, एजुकेशन एक ऐसा टॉपिक है, ऐसा निश है जिसके ऊपर व्यूज़ की कभी कमी नहीं होती, क्योंकि एजुकेशन जो है गाइस इस पर एक क्वेश्चन कॉमन रहता है, हाउ और वाई।
यानी कैसे और क्यों, क्योंकि एजुकेशन में यही चीज़ हम समझाते हैं कि ये कैसे हुआ, ये ये क्यों हुआ। इसके बारे में लोग बहुत ज़्यादा सर्च करते हैं क्योंकि ये कभी कमी नहीं होगी गाइस। कि अगर आप मैथ के बारे में बताते हैं, मैथमेटिक्स के ट्यूशन पढ़ाते हैं वगैरह पढ़ाते हो, या फिर किसी और चीज़ के बारे में पढ़ाते हो, एजुकेशन से रिलेटेड आपका कॉन्टेंट है, तो ये लोग हमेशा सर्च करेंगे कि ये कैसे हुआ, राइट। हाउ और वाई वाले जो चीज़ें होती है ना, जो टॉपिक्स होते हैं, ये बहुत ज़्यादा चलते हैं, क्योंकि हो सकता है जिनके लिए आप videos बना रहे हो उन्हें पता चल गई है, जो न्यू लोग आएंगे, जो न्यू बंदे आएंगे, वो भी यही चीज़ सर्च करेंगे कि ये चीज़ कैसे हुई। तो इस चीज़ के ऊपर कभी कमी नहीं होगी गाइस व्यूज़ की। इसलिए गाइस अगर आपको लगता है कि आप किसी सब्जेक्ट पे या किसी और चीज़ पे एजुकेट कर सकते हैं लोगों को, तो ज़रूर उस पर videos बनाओ, क्योंकि उस पर व्यूज़ की कभी कमी नहीं होगी। ये एवरग्रीन टॉपिक्स होते हैं गाइस जिस पे हमेशा व्यूज़ आते हैं। तो गाइस ये कुछ ऐसे niches है जिसके ऊपर कभी कॉन्टेंट की कमी नहीं होती और जिन पे व्यूज़ भी बहुत ज़्यादा आते हैं। सो I hope guys कि आपको वीडियो पसंद आई होगी। वीडियो पसंद आई तो वीडियो को लाइक करना, शेयर करना, चैनल को जरूर सब्सक्राइब करना। मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो में।